फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक Electric Lighter बना के दिखाऊंगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे इस लाइटर को बनाने के लिए मैं पीवीसी पाइप का और एक बैटरी का यूज करूँगा। तो इसे किस तरीके से बनाना है उसका पूरा कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक कर देना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही देखने को मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे किस तरीके से बनाते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसे बनाने के लिए एक इंच वाले पीवीसी पाइप यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं लिथियम आयन बैटरी के हिसाब से इसे थोड़ा यहाँ पर बड़ा कट कर लेता हूँ। देख पाऊँगा यहाँ पर मैं लिथियम आयन बैटरी यूज करूँगा इसके अंदर। तो चलिए मैं यहाँ पे कटर की मदद से इसे कट कर लेता हूँ। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे लगभग इसका पाँच इंच का एक मैंने पीस कट कर लिया है। तो इसी के अंदर हम इस लाइटर को यहाँ पे बनाएंगे। इसके बाद मैं यहाँ पे पीवीसी पाइप की एक सीट यूज कर रहा हूँ इसके दोनों साइड के कैप बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दोनों साइड के कैप को यहाँ पे अच्छे तरीके से कट कर लिया है। ये इसमें बिल्कुल यहाँ पे फिट आने चाहिए आपको, इस तरीके से इन्हें कट करना है। यहाँ पे मैं एक हीटर का एलिमेंट यूज कर रहा हूँ। इस तरीके से आपको पुराने हीटर के स्प्रिंग में से आपको इसे निकाल लेना है। और इसके बाद मैं यहाँ पे दो स्क्रू यूज करूँगा इसे सेट करने के लिए। तो हम यहाँ पे कैप में दोनों साइड में हम इसे फिट करेंगे। चलिए मैं यहाँ पे फिट कर लेता हूँ। तो आपको इस तरीके से इसमें दो छेद कर देने हैं और बाद में इस तरीके से इन्हें यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर से सेट कर देना है। इसके बाद में फ्रेंड्स हम इस पर दो वायर सेट करेंगे। तो वायर किस तरीके से सेट करने हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे मैं कॉपर के दो वायर यूज कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स आपको इसमें थोड़े से मोटे वायर यूज करने हैं। आप इसमें यहाँ पे पतले वायर यूज करेंगे तो वो इसके अंदर यहाँ पे जल जाएंगे और वो सही तरीके से वर्क नहीं करेंगे। तो देख पाऊँगा यहाँ पे मैं इस तरीके के वायर यूज कर रहा हूँ। इसके बाद में आपको इस पर सोल्डिंग कर देनी है। देख पाऊँगा यहाँ पर मैंने इस पर सोल्डिंग कर दी है। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको आगे फिटिंग किस तरीके से करनी है। तो अब इसका फ्रेंड्स मैं यहाँ पर इसमें एक ऑन ऑफ स्विच यूज कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स आपको ये स्विच आपको किसी भी खराबी ईयरफोन में आसानी से मिल जाएगा और आपको इसमें ये वाला स्विच यूज करना है। इस स्विच से फ्रेंड्स आप इसे जब दबाएंगे तभी ऑन होगा, बाद में ये ऑटोमेटिक यहाँ पे ऑफ हो जाएगा। तो देख पा रहा हूँ यहाँ पे मैंने कटर की मदद से स्विच को यहाँ पे फिट कर दिया है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे कट कर देना है, बाद में आपको स्विच को इसमें फिट कर देना है। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स आपको किसी भी एक वायर को बीच में से कट करके स्विच के आगे वाले दो पॉइंट पे आपको सोल्ड कर देना है। फ्रेंड्स आप स्विच के आगे वाले पॉइंट पे सोल्ड कर सकते हैं, चाहे तो आप पीछे वाले पॉइंट पे भी सोल्ड कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको सोल्डिंग करके दिखा देता हूँ। तो आपको इस तरीके से दोनों पॉइंट आपको एक वायर के यहाँ पे सोल्ड कर देने हैं। तो देख पाऊँगा यहाँ पे इस तरीके से मैंने वाइट वाले दोनों पॉइंट को मैंने स्विच के आगे वाले दो पॉइंट पे सोल्ड कर दिया है इस तरीके से। इसके बाद में फ्रेंड्स आपको बैटरी के प्लस माइनस आपको किसी भी दो वायर पे आपको सोल्ड कर देना है। यहाँ पे इसमें प्लस माइनस कुछ नहीं होता, तो आप किसी भी दो वायर पे आप सोल्ड कर सकते हैं बैटरी के प्लस माइनस पे। तो इस तरीके से आपको उन्हें सोल्ड कर देना है। बाद में जो पीछे वाले पॉइंट है उन पर आपको एक चार्जिंग जैक लगा देना है। तो चार्जिंग जैक किस तरीके से लगाना है वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो अब इसका फ्रेंड्स हम इस बैटरी को चार्ज करने के लिए इसमें एक चार्जिंग जैक लगाएंगे। तो मैं यहाँ पर इस तरीके का एक चार्जिंग जैक यूज कर रहा हूँ। तो इसका आपको प्लस पे प्लस दे देना है और माइनस पे माइनस। आपको बैटरी के प्लस और माइनस को आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। आपको उन्हीं दो पॉइंट पे आपको चार्जिंग जैक को सोल्ड कर देना है। तो पहले मैं यहाँ पे बैटरी को इसके अंदर पैक कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको इसकी पूरी फिटिंग आपको इंस्टा ग्लू से अच्छे तरीके से कर देनी है। तो चलिए मैं आगे वाले कैप को भी यहाँ पे पैक कर लेता हूँ। तो इसको भी फ्रेंड्स आपको इंस्टा ग्लू से अच्छे तरीके से सेट कर देना है।
देख पा रहा हूँ यहाँ पे इजीली फिट हो गया है इसके अंदर। तो इसके बाद में आपको सारे कनेक्शन को इंस्टा ग्लू से अच्छे तरीके से यहाँ पे सेट कर देना है। तो चलिए अब इसके बाद में हम पीछे का इसका जो चार्जिंग जैक है उसे ही फिट कर लेते हैं। तो यहाँ पे इन दोनों पॉइंट पे आपको प्लस पे प्लस लगा देना है और माइनस पे माइनस। तो चलिए मैं यहाँ पे इसे फिट करके आपको दिखा देता हूँ। देख पा रहा हूँ फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे इसे सेट कर दिया और मैंने दोनों बार पे टैप लगा दी ताकि आपस में यहाँ पे शॉर्ट ना हो। तो चलिए फाइनली मैं इस पूरे सर्किट को यहाँ पे अच्छे तरीके से सेट कर लेता हूँ इंस्टा ग्लू से चिपका के। फ्रेंड्स आप इसे यूज करते हुए पूरी सावधानी बरतें और बच्चों से काफ़ी दूर रखें इसे। तो देख पा रहा हूँ यहाँ पे सेट हो चुका है। चलिए मैं यहाँ पे इंस्टा ग्लू से इस पूरे कनेक्शन को यहाँ पे सेट कर देता हूँ। तो देख पाऊँ फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो लाइटर वो बन के कंप्लीट हो चुका है। चलिए अब मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि ये किस तरीके से वर्क करता है। फ्रेंड्स आप इसकी बैटरी को ईजिली चार्ज भी कर सकते हैं और आप इसे लाइफ टाइम तक फ्री यूज कर सकते हैं। तो चलिए फाइनली मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ ये किस तरीके से वर्क करता है। तो आपको बस इसका स्विच आपको प्रेस करके रखना है और उसके बाद हम जैसे आप इसके स्विच को छोड़ देंगे ये ऑफ हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो फ्रेंड्स आप इसे किसी भी जगह पे यूज कर सकते हैं, आप इसे किसी भी चीज़ को ईजिली जला सकते हैं, बस आपको इसे पूरी सावधानी से यूज करना है। देख पा रहा हूँ यहाँ पे, और जैसे इसकी बैटरी डिस्चार्ज हो जाए तो आप इसे किसी मोबाइल चार्जर से ईजिली चार्ज कर सकते हैं। देख पा रहा हूँ यहाँ पे मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देख पा रहा हूँ यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप एक Electric Lighter बना सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स इसे बनाने में आपको कोई दिक्कत आए तो आप वीडियो के नीचे comment करके मुझे पूछ सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपके मन में कोई और आइडिया है तो आप मुझे comment बॉक्स में शेयर कर सकते हैं, मैं आपके लिए उस पर एक वीडियो अलग से बना दूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।